हेलो दोस्तों मैं हूँ संतोष निकमुर मैं आपका स्वागत करता हूँ हमारी यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है बैक बेंचेस अफ स्टॉक्स दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी एन बैंक निफ्टी के कल के दिन के मेरे मैजिकल लेवल्स कल के दिन के मेरे बहतरीन तीनों ब्रेक आउट स्टॉक्स जो के फ्यूचर एन आप्शन्स में भी लिस्टेड है और 446 देज तक 99% कि उनकी अकिरूसी जो है वो भी बरकरार है तो आईए चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो को दोस्तों वीडियो को शुरुआत करेंगे निफ्टी एन बैंक निफ्टी के जो भी कल हम लोगों ने लेवल्स डिसकस किये थे आज के इंटरेडे ट्रेडिंग के लिए उसके अनलिसिस के साथ मैं शुरुआत करेंगे बैंक निफ्टी के साथ में तो बैंक निफ्टी में 44,057 का हम लोगों ने इंपॉर्टन लेवल डिसकस किया था मार्निंग में इसे रेटेस्ट भी गिया था मार्केट में लेकिन इसके उपर मार्केट सस्टेन नहीं हो पाया और कम्प्लिटली साइड वेस आज का दिन जो है वो हम लोगों को यहां पर बैंक निफ्टी में देखने को मिला हाला कि मैंने आप लोगों के साथ में टेलिग्राम है पहले से शेयर करके रखा हुआ था प्री मार्केट के मेरे अनलेसिस के बेसिस पे कि आज मार्केट में मूव आने की चांसे जो है वो बहुत ही कम लग रहे है निफ्टी के साथ भी सेम ऐसा ही हुआ 18,630 का important level था इसे पूरे दिनबर मार्केट ब्रेकट नहीं दे पाया लेकिन positive चीज यह थी कि downside से जो हम लोग ने support create किया हुआ था ड्रॉ किया हुआ था उसे भी breakdown जो है नहीं दे पाया था इसके बीच में price ने आज पूरा दिन बर अपना time जो है वो spend किया है अगर से बात करें कि जो भी तीन breakout stocks आप लोग के साथ में share किये थे मैंने उसके analysis के साथ में Simmons उसमें से पहली breakout stock थी जो upside में breakout नहीं दे पाई थे downside में हम लोग को एक move इसमें देखने को मिला जिसमें P side में अच्छा profit हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिला है दूसरा breakout stock आज की दिन के लिए जो हम लोगों ने discuss किया था वो था SEC का straight fall इस candle के साथ में हम लोग को देखने को मिला था और उसके बाद में हमारी buy side की या फिर sell side की किसी भी level को stock ने breakdown नहीं दिया था या फिर breakout भी नहीं दिया था तो यहाँ पे कोई trade नहीं बना था तीसरी breakout stock थी आज के हमारी पेडलाइट इंडस्रेस की जिसके पांच मेट की candle जो है काफी बड़ी बनी थी और उसके बाद में हम लोग को कोई भी pullback जो है वो market में create नहीं हुआ तो straight upside में जाने वाला stock जो है इसे हम लोग price action के basis पर trade नहीं कर सकते हैं क्योंकि फिर उससे risk जो है वो काफी बढ़ जाता है और risk के हिसाब से reward आने की चांसे जो है वो बहुत काम हो जाता है तो options में हमेशा हमें हम लोगों को जो अपना loss है उस पर control रखना पड़ता है profits के बारे में हम लोगों को बाद में सुचना पड़ता है तो यहाँ पेड़लाइट इंडस्रीज में कोई trade नहीं बनी थी और और सिर्फ एक trade आज हम लोगों की बनी थी उसमें एक अच्छा profit हम लोगों को देखने को मिला वाई यह completely sideways market जो आज के दिन में देखने को मिला है 446 days तक 99% की जो भी accuracy मैं claim करता हूँ आप लोग के साथ में अपने हर YouTube के वीडियो में और अपने हर YouTube के thumbnail पे वो आज भी बरकरार है कोशिश रहेगी इसे ऐसे ही continue रखने की तो अगर आप लोग चैनल पे नए है तो ऐसे ही learning वीडियो के लिए चैनल को ज़रूर अगर से आप लोग मेरी premium services को free of cost में पाना चाहते हैं अगर से आप लोग उने नहीं देगी है मेरी accuracy तो एक बार YouTube को scroll करके देख लीजिए और Telegram को भी scroll करके देख लीजिए मेरी platinum premium services जो की specialized है nifty and bank nifty index options पे इसे आप लोग completely free of cost में जो है वो पा सकते है link description box में दिया हुआ ह account अपनी का आप लोग को एक नया DMAT account जो है वो open करना होगा मेरे दिये गए link through और आप लोग मेरी premium services को जो है वो free of cost में enjoy कर सकते है अप कल के दिन की हमारी पहली breakout stock होने वाली है जिसमें हम लोग को एक trend line का का काफी अच्छा resistance दिखाई दे रहा है और उतना ही अच्छा एक support trend line का stock ने create करके रखा हुआ है and completely इसके अंदर price जो है वो squeeze हो चुका है और आइदर किसी भी side में breakout के लिए ready भी है 3527 की नीचे पॉली के अब weak है 3519, 3508 और 3495 यहां पे हमारे downside के levels रहेंगे तो 3540 stop loss रहेगा इन केस नीचे नहीं आता है resistance को breakout देने में कामियाब हो जाता है तो 3540 के उपर stock bullish है 3548, 3560 और 3575 यहां पे हमारे upside के levels रहेंगे तो 3527 stop loss रहेगा दूसरा breakout stock कल के दिन के लिए जो हम लोग यहां पे discuss करने वाले है वो रहेगा हिंदूस्तान उनिलिवर का इस stock के बारे में गर हम लोग बात करेंगे तो यहां पे trend line का बहुत अच्छा support इसने create करके रखा हुआ है और 2657 के उपर stock bullish है 2664, 2675 और 2690 यहां पे हमारे upside के levels रहेंगे तो 2645 stock loss रहेगा इनकेस upside नहीं चला जाता है तो 2645 के नीचे breakdown के basis पे stock weak है 2638, 2625 और 2613 यहां पे हमारे downside के levels रहेंगे तो 2657 stock loss रहेगा कल के दिन का जो तीसरा और आखरी breakout stock हम लोग यहां पे discuss करने वाले हैं वो रहेगा दीपक नाइट्रेट का अगर इस stock के बारे में हम लोग बात करेंगे तो stock में काफी अच्छा resistance इसने create किया हुआ है और end of the day around resistance के हम लोगों को यहां पे closing मिला है सो कल एक हलका सा gap up भी आया तो इस trend line को breakout मिलेगा और यह stock जो है वो 2036 के ओपर bullish हो जाएगा 2044, 2055 और 2068 यहां पे हमारे upside के levels रहेंगे तो 2025 stock loss रहेगा इनकेस अगर upside में नहीं जाता है तो 2025 के नीचे stock week है 2018, 2008 और 12997 यहां पे हमारे downside के levels रहेंगे तो 2036 इस stock का stock loss रहेगा तो दोस्तों जब भी आप लोग मेरे levels के साथ में trade करते हैं तो कुछ चीज़े जो है वो आप लोगों समझ के लिए नहीं है जैसे कि उसमें से पहले चीज़ यह है कि अगर से यह हम लोगों का buy above level है तो कोई भी 5 minute time frame के जो candle है वो इसके उपर close होनी चीज़े जब अगली candle जो है वो इसका high break करेगी तो तब हम लोग यहां पर अपनी entry जो है वो manually ले लेंगे ना कि ऐसे levels पे हम लोग अपने orders को या फिर इन numbers पे हम लोग अपने orders को जो हो पहले से लगागर के रखेंगे क्योंकि magical levels के साथ में price action का setup होना जो हो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है साथ में अगर यह हम लोगों का अगर stock loss का level है तो कोई भी 5 minute time frame की candle हमारे levels के नीचे close होनी चीज़े जब अगली candle इसका low break करेगी तो manually हम लोग अपने orders को जो हो ट्रिगर करने वाले है साथ में दोस्तों जो भी तीन breakout stocks हम लोग यहां पे discuss करते हैं सारे के सारे stocks future and option में listed stocks है इसका मतलब यह है कि आप लोग इनके futures को या फिर इनके options को अपने radar पे रख सकते हैं इसका मतलब यह है कि आप लोग इनके futures और इनके options को भी अपने radar पे रख सकते हैं अगर आप लोग options को select करें तो एक चीज़ पे आप लोग को ध्यान देना है कि जो भी strike price अप लोग select करोगे साथ में जो भी nifty and back nifty के levels हम लोग यहां पर discuss करते हैं सारे के future के चार्ट पर discuss करते हैं future पर क्यों discuss करते हैं इसका main meaning यही है इसका reason main यही है कि जैसे कि आप लोग उने देखा रहे हैं अपने हर वीडियो में आप लोग को volume दिखा दे रहे तो मैं चाहता हूं कि आप लोग जब भी nifty back nifty breakout rates करें तो आप लोग volume का ज़रूर ध्यान रखें कि जब breakout हो रहा है तब volume है कि नहीं है उसमें और साथ में दोस्तों जो भी आप लोग indicators यूज करते हैं वह ज्यादा effectively compared to spot future में बहुत जादा effectively चलते तो definitely आप लोगों को यहाँ पर आपके trading में इन सारी चीजों से बहुत जादा help जो होने वाली है साथ में जो भी levels हम लोग यहाँ पर discuss करते हैं अगर आप लोग इन्हें लिख करके रख रहे हैं तो कुछ फाइदा नहीं होने वाला है इसे आप लोग को लिख करके नहीं रखन तो आज के दिन में मैंने कल के थमनेल पर लिखा था कि मार्केट में बुल्स का एंटरी हो सकता मार्केट में रिवर्सल आ सकता है तो हलका सही सही देल कि हम लोग को एक green candle आज निफ्टी पर जो है वो देखने को मिल रहा है और कल हम लोगों को आज completely sideways मूव मार्केट में द देखने को मिल जाए थोड़ा सा cross connection हम लोगों को यहां पर बैक निफ्टी में देखने को मिला है closing basis पर जो कि बैक निफ्टी ने इतना अच्छा recovery नहीं दिखा है जितना निफ्टी ने दिखा है सो निफ्टी के बारे में कर हम लोग बात करेंगे तो यहां पर डी हाई के breakout के basis पर एक अच्छा हम लोगों का C side का फिन निफ्टी पर trade बन सकता है क्योंकि कल फिन निफ्टी का expiry है तो premiums काफी low रहेंगे instead of nifty and bank nifty के high premiums पर risk लेने किसे अच्छा है फिन निफ्टी के जो छोटे premiums है इस पर हम लोग trade करना सीख ले और अगर से इसका deal low चला जाता है I mean यहां पर trend line भी है तो इसका भी low जाना जरूरी है तो अगर यह दोनों चीज़े हो जाते है तो हम लोग को एक downtrade भी अच्छा लेखने को मिल सकता है कल market कहां पर खुलता लेकिन आए दिन हम लोग को आज इतने news market में देखने को मिल रहे है कि BTS2 threats करना बहुत जादा risk हो चुका है यहां पर बात करेंगे निफ्टी के बारे में तो 18,625 के उपर निफ्टी पुलिश रहेगी 18,660, 18,720, 18,763 और 18,818 यहां पर अपसर्डी के लेवल सरेंगे तो 18,590 के नीचे निफ्टी वेक रहेगी 18,557, 18,514, 18,470 और 18,427 यहां पर हमारे डाउंसाइड के लेवल सरेंगे बैंक निफ्टी के बारे अगर हम लोग यहां पर बात करेंगे तो बैंक निफ्टी ने अभी तक कोई reversal का sign यहां को नहीं दिखा है हलका सग rejection day end में हम लोग देखने को मिल रहा है लेकिन वो काफी नहीं है कहने के लिए कि बैंक निफ्टी में reversal देखने को मिल रहा सिर्फ अगर इसके आज के दिन के volume के बारे हम बात करोंगे तो काफी low volume ट्रेड हुआ है. candle थो हम लोग को काफी बड़ी देखने को मिल रही है लेकिन volume काफी छोटा ट्रेड हुआ है. अब इसका reason ये भी हो सकता है कि bank nifty completely sideways था. यहाँ पर जो low volume है यही हम लोग के लिए कल एक positive sign है अगर से nifty में डे हाई को breakout मिल जाता है और आज का opening price को अगर bank nifty में breakout मिल जाता है तो एक अच्छा uptrend drive को हम लोग को कल देखने को मिल जाएगा अगर से इसके intraday levels के बारे में बात करेंगे तो 44,000 के उपर bank nifty बुलिश रहेगी 44,082, 44,193, 44,301 और 44,426 यहाँ पर अपसाइड के levels रहेंगे तो 43,870 के नीचे bank nifty वीक रहेगी 43,788, 43,705, 43,617 और 43,500 यहाँ पर अमारे downside के levels रहेंगे तो दोस्तो हम लोग ने यहाँ पर discuss किये हैं कल के दिन के मेरे बहतरीन तीनो breakout stocks साथ है हम लोगों ने निफ्टी और बैक nifty के कल के दिन के magical levels को देखा है कल के दिन के prediction के साथ में चैनल पर नए है तो ऐसे ही learning videos के लिए चैनल को ज़रूर subscribe करें वीडियो के description box में मैं अपना telegram का link दे करके रखा हुआ है जहाँ आप लोग मुझे live market के अपडेट्स के लिए ज़रूर follow करें और सबसे important चीज़ गाईज अगर आप लोगों अभी तक वीडियो के like और comment नहीं किया हुआ है तो ज़रूर कर दे thank you so much